आप देख रहे हैं Bano Apna Finance Minister और हम लेकर आए हैं हमारी खास पेशकश विमेंस वेडनेसडे, जहां पर महिलाओं की फाइनेंशियल प्लानिंग की अब हम बात करेंगे। हमारे साथ इस खास चर्चा में जुड़ गए हैं Optima Money Managers के एमडी pankaj mathpal. पंकज जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और हम आज की महिला दर्शकों के साथ जुड़े पंकज जी, उससे पहले हम दर्शकों को बता दें कि वो अपने सवाल कहाँ तक पहुँचा सकते हैं। सबसे पहले तो अगर आप एक महिला हैं और वुमेंस वेडनेसडे की हमारी पेशकश देख रही हैं और हमसे सवाल पूछना चाहती हैं तो अपने सवाल हमें आप यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में, अगर यूट्यूब पे देख रही हैं तो कमेंट बॉक्स में डाल सकती हैं। आपके सवालों को हम शो में शामिल करेंगे। एक हमारा व्हाट्सएप नंबर भी है जो कि आप इस्तेमाल कर सकती हैं अपना सवाल भेजने के लिए। इस शो में हम दर्शकों के सवालों को शामिल करते हैं और उनकी लाइफ फाइनेंशियल प्लानिंग कराते हैं हमारे एक्सपर्ट्स के ज़रिए। तो Pankaj ji, India investor week हम मना रहे हैं इस पूरे हफ्ते और दर्शकों के सवाल तो लगातार हम अपने शो में शामिल करते ही आए हैं, लेकिन इंडिया इन्वेस्टर वीक की अगर हम बात करें तो इसमें ख़ास बात ये भी है कि जैसे कि आप देख भी सकते हैं, निवेश की खुशहाली शनिवार को हम इन्वेस्टर महाकुंभ भी लेकर आएंगे दर्शकों के लिए, जहां पे नॉन स्टॉप प्रोग्रामिंग होने वाली है ग्यारह बजे से दो बजे तक, जहां पर आपके निवेश के हर पहलू पर हम आपको जानकारी देंगे। तो पंकज जी, वुमेंस वेडनेसडे में आज इंडिया इन्वेस्टर वीक के चलते हम चाहते हैं कि बारीकी में थोड़ा सा जाएं और वैसे तो समझाने में और उनको गाइड करने में कभी भी हम कोई भी कमी नहीं छोड़ते हैं, लेकिन क्योंकि इतना ख़ास माहौल है और इतना ख़ास अवसर है इस पूरे हफ्ते, तो महिला निवेशकों को हम पूरी तरह से हैंड होल्डिंग करने की कोशिश करेंगे। निशी, निशा मैदोक का मैं सवाल लूँगी और इन्होंने अपना सवाल हमें भेजा है। ये कह रही है कि ओके, इनको रिटायरमेंट के लिए प्लानिंग करनी है, लगभग पंद्रह से सोलह साल तक की इनकी investment, रिटायरमेंट की इनकी जो टाइम होराइजन है पंद्रह से सोलह साल में है और हाई रिस्क में इनको निवेश नहीं करना है। आ, इन्होंने जो लिखा हुआ है कि शॉर्ट टर्म के लिए निवेश करना होगा, हेल्थ इमरजेंसी को ध्यान में रखते हुए, मिड टर्म गोल्स भी हैं, बच्चों की पढ़ाई लिखाई बाकी वगैरह जिसके लिए इन्हें प्लान करना है। एन पी एस इनके लिए कितना सही है कितना नहीं है, टियर वन टियर टू अकाउंट में से कहाँ निवेश करना चाहिए जानना चाहती हैं और बीस हज़ार रुपये अभी शुरुआत करना चाहती हैं अपने investment की और लमसम बाद में ऐड करेंगी तीस से पचास हज़ार रुपये। और अगर ये sip नहीं करती हैं और वन टाइम investment करती हैं सात से दस साल के लिए तो कितना फ़ायदा होगा, sip या लमसम अमाउंट, ये भी इनका सवाल है। बहुत सारे लेयर्स हैं इनके सवाल पर, बहुत सारे इंपॉर्टेंट टेकअवेज हैं इनके सवाल के ज़रिए जो कि बाकी दर्शकों के भी काफ़ी काम आएंगे पंकज जी। तो चलिए शुरुआत करते हैं और रिटायरमेंट का इनका पहला लक्ष्य पंद्रह से सोलह साल बाद।
कविता जी नमस्कार। जैसा आपने कहा कि बहुत सारे सवाल हैं, मैं उत्तर देने की कोशिश करूंगा। अगर कोई चीज छूट जाए तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप फिर से वो सवाल मुझसे पूछ लेना। तो पहली बात आपने कहा कविता जी इसमें कि कंटिजेंसी के लिए, इमरजेंसी के लिए थोड़ा पैसा इकट्ठा करना है। अब क्योंकि कंटिजेंसी की बात आती है तो उसमें आ, ये इंपॉर्टेंट है कि रिटर्न्स भले ही बहुत ज्यादा ना मिले लेकिन पैसा आसानी से निकल पाए। तो ऐसे में मेरी राय ये होगी कि कुछ पैसा इन्हें लिक्विड फंड्स में पार्क करना चाहिए। लिक्विड फंड्स एक mutual fund की कैटेगरी होती है जहां पर आप पैसा सेविंग्स की तरह मतलब रखते हैं और बैंक के अकाउंट से, बैंक का जो सेविंग्स अकाउंट है उसके मुकाबले थोड़े बेहतर रिटर्न्स की उम्मीद रखते हैं और पैसा आसानी से यहां से निकल भी जाता है, रिस्क काफी कम होता है। तो थोड़ा पैसा यहाँ पार्क किया जा सकता है लिक्विड फंड में, जैसे केनरा रोबेको लिक्विड फंड या फिर एसबीआई लिक्विड फंड, इस तरह के फंड्स में पैसे पार्क कर सकते हैं। उसके अलावा यदि आपको ऐसा लगता है कि थोड़ा सा पैसा, क्योंकि कंटिजेंसी ऐसा नहीं है कि पैसा रखा है जरूरत पड़ने ही वाली है, कई बार वो पैसा लंबे समय तक पड़ा रह जाता है, तो यदि थोड़ा पैसा एफडी में भी साथ में रख लें तो वो भी सही रहेगा। तो इस तरह से इन्हें आ, कुछ पैसा, जनरली हम कहते हैं कि थ्री टू सिक्स मंथ के आपके मंथली एक्सपेंस के बराबर आपके पास पैसा होना चाहिए। तो ये पैसा आप कंटिजेंसी के लिए लिक्विड फंड्स, एफडी या इस तरह के कम रिस्क वाले इंस्ट्रूमेंट में पार्क करें। दूसरी बात यह है कि क्योंकि निशा जी ने कहा है कि उन्हें रिस्क कम लेना है, लेकिन देखिए जब आपका नजरिया 15-20 साल का हो, आप बात कर रही हैं रिटायरमेंट की और लॉन्ग टर्म गोल की, तो इसमें आपको इन्फ्लेशन से अधिक रिटर्न मिल सके ये उम्मीद रखनी चाहिए। तो अगर आप ये उम्मीद करते हैं कि एफडी के मुकाबले रिटर्न्स मेरे बेहतर हों, तो रिस्क भी ये मानकर चलिए कि एफडी से थोड़ा ज्यादा होगा, लेकिन क्योंकि बात हो रही है लॉन्ग टर्म की, तो थोड़ा सा ये समझना चाहिए कि लॉन्ग टर्म में जो उतार चढ़ाव का जोखिम होता है वो कम होता जाता है। तो मैं यहाँ पर कुछ फंड्स ऐसे सजेस्ट कर रहा हूं कि जहां पर ये डाइवर्सिफाइड फंड्स हैं और फंड मिक्स ऐसा है कि आप मीडियम टर्म, लॉन्ग टर्म दोनों के लिए इन फंड्स में इन्वेस्ट कीजिए और फिर उस हिसाब से आप जब जरूरत होगी तब पैसा विड्रॉ भी कर पाएंगे। तो जैसे H D F C flexi cap fund है, ICICI Prudential value discovery fund, साथ ही Mahindra Manulife balance advantage fund, ये एक ऐसा फंड है जहां पर आपका निवेश इक्विटी और डेट दोनों में हो जाएगा। और साथ ही Nippon India asset allocator fund of fund, यहां पर आपको इक्विटी डेट के साथ साथ गोल्ड भी मिलेगा। तो इसके लिए इस तरह से आप चार फंड्स में निवेश करके चलिए, ये आपके मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों के लिए सूटेबल रहेंगे। एक सवाल ये था कि एनपीएस में रिटायरमेंट के लिए यदि इन्वेस्ट करना हो तो कैसा होगा? बिल्कुल देखिए, एनपीएस में टीयर वन, टीयर टू दो आपके पास चॉइसेस हैं अकाउंट्स की। टीयर टू अकाउंट जो है वो बेसिकली सेविंग्स अकाउंट है, ओपन एंडेड म्यूचुअल फंड्स की तरह, तो उसे आप रिटायरमेंट के लिए कंसिडर ना करें। रिटायरमेंट के लिए आपका जो टीयर वन अकाउंट है उसमें आप पैसे इन्वेस्ट करें।
अकाउंट ओपन कर लीजिए और उसके बाद जिस तरह से भी आप चाहें, आप डिसाइड करना चाहें कि मंथली आपको इन्वेस्ट करना है वैसा भी हो सकता है, और जब पैसा हो तब आप लमसम करें, ऐसा भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर कमिटमेंट भी बहुत छोटा सा है, थाउजेंड रुपीज़ का कमिटमेंट होता है साल का। अपने हिसाब से आप यहाँ पर जितना चाहें निवेश कर सकते हैं और 60 इयर्स के बाद आपको यहाँ से पेंशन मिल सकती है। आप एनुइटी में पैसे को ट्रांसफर कर सकते हैं, तो आपका पेंशन का भी यहाँ से बंदोबस्त होगा, उसके लिए अकाउंट है। एक सवाल ये और था कि अगर लमसम करें, एसआईपी ना करें तो कैसा रहेगा? देखिए, यदि आप ये उम्मीद कर रही हैं कि हर महीना पैसा आएगा और उसमें से हर महीना आप इन्वेस्ट करना चाहती हैं, तो मेरे हिसाब से एसआईपी से बढ़िया कुछ भी नहीं है, क्योंकि आपको टाइम नहीं करना है, आसानी से मतलब बिना किसी झंझट के पैसा इन्वेस्ट होता रहता है। लेकिन अगर आपका जॉब ऐसा है या फिर किसी की इनकम अनइवन इनकम होती है, कभी ज्यादा होती है कभी कम होती है, फिक्स इनकम नहीं होती है, ऐसे व्यक्ति हो सकता है कि एसआईपी ना करें और लमसम में जब भी पैसे आए तब इन्वेस्ट कर सकते हैं। बट आपके लिए निशा जी, मेरा मेरी राय यही है कि यदि आपकी फिक्स इनकम है, हर महीने कुछ पैसे आते हैं, तो आप वो कमिटमेंट ले लीजिए, आसानी रहेगी, पैसे आपके इन्वेस्ट होते रहेंगे। छोटा अमाउंट कर लीजिए लेकिन एसआईपी कीजिए। पर जैसा मैंने कहा, अगर इनकम फिक्स नहीं है, कभी कम कभी ज्यादा आती है, या फिर कोई ऐसा बिजनेस है जहां पे अनसर्टनिटी है, फिर आप लमसम में भी इन्वेस्ट कर सकती हैं। पर जो इसकी मैंने बताई, इन्हीं में आप इन्वेस्ट कीजिए, उन्हीं में टॉप अप करते जाइए।
ये मेरे ख्याल से पंकज जी आपको आपने सभी पहलुओं को कवर कर लिया है जो सवाल पूछे थे निशा ने। झटपट आगे बढ़ते हैं और अंकिता का सवाल मैं लेती हूँ। उन्होंने भी यूट्यूब के ज़रिए अपना सवाल हमें भेजा है और ये कह रही है इनकी उम्र 28 साल की है और इन्होंने पिछले महीने ही investment की शुरुआत की है। निप्पॉन इंडिया का स्मॉल कैप है इनके पास, मल्टी कैप है, पराग पारेख का फ्लेक्सी कैप है। फिलहाल तीन हज़ार रुपये की एसआईपी कर रही हैं और दस लाख रुपये इनको इकट्ठा करने हैं छः साल में। अंकिता फ़ोन लाइन पर हमारे साथ है नहीं, वरना अट्ठाईस साल की उम्र में इन्होंने investment की शुरुआत की है। फंड्स भी काफ़ी अच्छे ही हैं और गोल के लिहाज से देखा जाए तो शायद थोड़ा सा स्टेप अप करना होगा अपने निवेश को, लेकिन आप बताइएगा कितना अप्रॉक्सीमेटली करें ताकि 10 लाख रुपए छः साल में ये अचीव कर पाएंगी।
बिल्कुल, देखिए स्कीम अच्छी है और निवेश भी जो है वेल डाइवर्सिफाइड है। पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड अपने आप एक डाइवर्सिफाइड फंड है। साथ ही Nippon India multi cap fund के जरिए आपको large cap, mid cap, small cap का एक्सपोजर मिल रहा है और एक एडिशनल स्मॉल कैप फंड भी है। तो इन फंड्स में रहा जा सकता है, लेकिन यहाँ पर क्योंकि नजरिया छह साल का है तो उस हिसाब से देखिए कि स्मॉल कैप में एक्सपोजर ना बढ़ाएं, आपको investment बढ़ाना होगा तो पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड बेहतर होगा। दूसरी बात यह है कि यदि मैं 12 परसेंट के सीएजीआर पर कैलकुलेट कर रहा हूं तो छह साल में करीब तीन लाख दस हजार रुपया ही इकट्ठा हो पा रहा है। अब क्योंकि टारगेट है दस लाख का, तो आपको अपना investment तो बढ़ाना ही होगा। यदि ऐसे बात करें तो तीन गुना करना होगा आपको, तीन हजार की जगह पे अगर नौ हजार दस हजार रुपये महीना करेंगी, तो ये मुमकिन हो पाएगा कि आप छह साल में अपना टारगेट अचीव कर पाएंगी। अदरवाइज ये है कि आप इस वक्त पर जितना हो सके उतना बढ़ाइए और उसके बाद ईयर आफ्टर ईयर बढ़ाते रहिए, और यदि छह साल से थोड़ा समय बढ़ जाए तो और भी आसानी होगी। तो स्कीम सही है और आपको पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड में और अमाउंट बढ़ाने की मैं सलाह दे रहा हूं।
और राइट अंकिता, आप फ़ोन लाइन पर तो हमारे साथ है नहीं, यूट्यूब पर सवाल आपने भेजा है, अगर इसके अलावा भी कुछ और पूछना चाहती हो तो अपने सवाल को भेजिएगा और अब की बार अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी दीजिएगा ताकि आपसे बात भी हो पाए लाइव शो पर। गौरव, गौरी कोची का सवाल हम लेते हैं। गौरी का सवाल जो उन्होंने कोची से भेजा है दरअसल वो है, आ, इनके पास सात एच डी एफ सी के फंड्स हैं, मल्टी एसेट, फ्लेक्सी कैप है, बैफ है, banking financial direct, multi cap defence है एच डी एफ सी का, और साथ ही L S S tax saver भी है। केनरा का इनके पास स्मॉल कैप है, फ्लेक्सी कैप है और इमर्जिंग इक्विटी भी है। तैंतीस हज़ार की एस I P कर रही है हर महीना, दो हज़ दो साल पहले शुरुआत की है। कॉर्पस एक करोड़ आठ साल के बाद इन्हें खुद का अपार्टमेंट खरीदना है। आ, ये है गौरी का सवाल, तो बताइएगा पंकज जी। बहुत over diversification, O M A M C concentration भी है, थीमेटिक सेक्टोरियल एक्सपोजर भी है, आ, सभी वैरायटी मिल जाएगी इनके सवाल में।
बिल्कुल सही बात। देखिए फंड्स बहुत सारे ले लिए हैं और जैसा आपने कहा कि यहाँ पर कंसंट्रेशन है एएमसी का, ग्यारह में से यहाँ पर सात फंड जो हैं वो H D F C mutual fund के हैं, तो फंड्स अच्छे हैं। लेकिन क्या होता है अगर आपको मल्टीपल फंड मैनेजर्स का, मल्टीपल फंड हाउसेस की एक्सपर्टीज चाहिए तो ऐसे में बेटर होगा कि यदि आप चार पांच फंड भी ले रहे हैं तो वो अलग अलग फंड हाउसेस के हों। और देखा जाता है कि हर फंड हाउस की अपनी एक एक्सपर्टी होती है, किसी की लार्ज कैप में एक्सपर्टी है तो किसी की स्मॉल कैप में है, तो इस हिसाब से यदि डिवाइड करेंगे तो बेहतर होगा। दूसरी बात यह है कि यदि मैं अगेन 12 परसेंट के सीएजीआर पर कैलकुलेट कर रहा हूं तो आठ साल में करीब बावन लाख रुपए इकट्ठा हो सकते हैं थर्टी थ्री थाउजेंड की एसआईपी से। तो एसआईपी का अमाउंट बढ़ाना होगा। यदि हम बात करें कि जो टारगेट लेकर चल रही है एक करोड़ रुपए का, तो उसके लिए तो टेन थाउजेंड रुपीज से एसआईपी बढ़ानी चाहिए इस वक्त पर, और फिर हर साल टेन परसेंट से स्टेप अप करेंगी तो ये अपना गोल आसानी से अचीव कर सकती हैं। लेकिन क्योंकि ये घर का गोल है, घर बाय करना है, तो मेरे हिसाब से यदि आपका उतना पैसा इकट्ठा नहीं भी होता है तो लोन की सुविधा होती है और अक्सर घर के लिए लोन लेना सही समझा जाता है। तो आप बिल्कुल जिस तरह से आगे बढ़ रही हैं, investment को बढ़ाते रहिए जितना पॉसिबल हो। यदि एक करोड़ नहीं होते हैं, सत्तर लाख होते हैं, साठ लाख होते हैं, तो बाकी का लोन लेकर आप घर जरूर लीजिए। पर मैं थोड़ा बदलाव की यहाँ पे आपको राय में रख रहा हूं।
अगर आपको तैंतीस हजार रुपये इन्वेस्ट करने हैं तो स्कीम थोड़ी कम कर सकती हैं। इन्हीं स्कीम में से यदि मैं थोड़ा सा कम करके बताऊं तो H D F C multi asset allocation fund जो आपके पास है उसे रखिए, उसमें आप ten thousand rupees per month कर दीजिए S I P. H D F C E L S S fund आपके पास है, उसमें तो टैक्स सेविंग के हिसाब से आप कर रही हैं तो जो फाइव थाउजेंड कर रही हैं वो करते रहिए। I C I C I Prudential large and mid cap fund आपके पास है, उसमें आप अमाउंट बढ़ा दीजिए, एट थाउजेंड कर दीजिए। कैनरा रोबेको स्मॉल कैप फंड आपके पास है, उसमें फाइव थाउजेंड की एस I P रखिए और H D F C multi cap fund में फाइव थाउजेंड। तो मेरे हिसाब से इन पांच फंड से आपका एक अच्छा Portfolio बन जाएगा। आप ही के पास जो स्कीम है उनमें से कम करके मैंने स्कीम बताई है, कोई नई स्कीम ऐड नहीं करनी है। तो यदि ये राय सही लगे तो मेरे हिसाब से इसके साथ आप आगे बढ़िए, ये बेहतर रहेगा।
ऑलराइट, झटपट रजनी का भी सवाल लेते हैं। यूट्यूब से इन्होंने भी सवाल भेजा है। लार्ज कैप फंड है आईसीआईसीआई का, एचडीएफसी का मिड कैप है, मोतीलाल ओसवाल का मिड कैप है और लमसम जो है इनको निवेश करना है अराउंड टू लाख फिफ्टी थाउजेंड और इनको चाहिए दो करोड़ रुपए दस साल में।
जी देखिए, स्कीम के नाम के लिए थोड़ा कंफ्यूजन है क्योंकि उन्होंने कहा है ICICI Prudential large cap fund. ICICI Prudential का जो एक्चुअल लार्ज कैप फंड है उसका नाम है ICICI Prudential blue chip fund और एक है large and mid cap fund. तो यदि लार्ज कैप में निवेश किया हुआ है तो ठीक है, अगर लार्ज एंड मिड कैप में है तो आपका थोड़ा मिड कैप में एक्सपोजर बढ़ जाएगा क्योंकि आपके पास में ऑलरेडी मिड कैप फंड्स काफी हैं। तो थोड़ा सा देखिए कि मिड कैप फंड सेपरेटली हैं तो आप लार्ज कैप फंड ही रखिए एक, तो बेहतर रहेगा। और लमसम में ढाई लाख रुपए इन्वेस्ट करें और साथ में छह हजार रुपए की एसआईपी हो, तो मेरे हिसाब से करीब करीब मतलब आप इक्कीस लाख की उम्मीद कर सकती हैं दस साल में। अगर आपका टारगेट, क्योंकि आपने कहा है दो करोड़ रुपए इकट्ठा करना है तो टारगेट काफी बड़ा है, आपको investment बढ़ाना होगा। तो जितना अधिक हो सके एसआईपी का अमाउंट बढ़ाइए, जब जब लमसम पैसा हो उसे बढ़ाते रहिए दस साल के हिसाब से। और एक साथ में यह है कि आपके पास जो H D F C mid fund है आप कर सकती हैं H D F C flexi cap fund से, और वजह सिर्फ यही है कि मिड कैप में आपके पास दूसरा।
ऑलराइट, चलिए मेरे ख्याल से यहाँ कुछ टेक्निकल इशू हो रहा है, लेकिन रजनी के सवाल का जवाब दे रहे थे पंकज, जहाँ बता रहे थे कि एसआईपी या लमसम के लिए क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के उस पार रजनी के सवाल का जवाब भी देंगे और साथ ही जो और महिला दर्शक हैं जिन्होंने सवाल भेजे हुए हैं उनके जवाब पर फोकस करेंगे।
Welcome back, आप देख रहे हैं वुमेन्स वेडनेसडे और pankaj mathpal हमारे साथ बने हुए हैं जो इंडिया इन्वेस्टर वीक के हमारी आज की इस पेशकश में महिला दर्शकों के सवालों के जवाब दे रहे हैं। और गरिमा का हम सवाल लेंगे पंकज जी। और पंकज जी, मैं इनके फंड्स का नाम नहीं रीड आउट करूंगी, मेरे ख्याल से जो थोड़ा बहुत समय बचा है शो में वो पूरा निकल जाएगा। बहरहाल बता दूं लगभग 11 फंड्स हैं, आपके पास डिटेल्स तो हैं ही। चैलेंज इतना ही है कि इन फंड्स के नामों के अलावा मेरे पास और कोई डिटेल्स नहीं है, तो आपका काम बहुत बढ़ गया है क्योंकि आपको सिनेरियोज गेस करके शायद गरिमा को जवाब देना होगा कि आ, कितनी अवधि का निवेश है और कितना जोखिम उठा सकती हैं उस लिहाज से। खैर बताइएगा क्या करेंगे, बहुत फैला हुआ है इनका Portfolio.
देखिए कविता जी, यहाँ पर एक तो ग्यारह स्कीम है, ग्यारह में से आठ स्कीम मैं देख रहा हूँ एसबीआई म्यूचुअल फंड्स की हैं, और उसमें भी आप देखेंगे कि जो फंड्स हैं वो सेक्टरल फंड्स हैं, थीमेटिक फंड्स हैं, फोकस्ड फंड है। तो यहाँ पर थोड़ा सा बदलाव तो आपको करना होगा गरिमा जी। दूसरी बात यह है कि गोल भी यहाँ पर तय नहीं है, सिंपल बोला है कि वेल्थ क्रिएशन। देखिए जब आप investment करते हैं तो ये तो आप उम्मीद करते ही हैं कि आपका पैसा बढ़े, वेल्थ क्रिएट हो, लेकिन ये बात पता हो कि कितने साल में कितना पैसा बनाना है, तो किस तरह के फंड चुनने हैं और उसको ट्रैक करना आसान हो जाता है। तो यहाँ पर एक सलाह है, फंड्स अच्छे हैं, मैं नहीं कहूंगा कि फंड्स खराब हैं, लेकिन यदि आपको Portfolio सही करना हो तो फोकस फंड में से आप निकल सकती हैं, और फोकस भी आपके पास में एक से ज्यादा फंड से एक एक कैटेगरी में, तो फोकस फंड से निकलिए। थीमेटिक और सेक्टरल फंड जो है वहां से आप निकल जाइए, स्मॉल कैप में एक्सपोजर कम कीजिए, तो इससे क्या होगा, फंड्स भी आपके कम हो जाएंगे और साथ ही Portfolio में आपका जो ओवर डाइवर्सिफिकेशन नहीं होगा, क्योंकि आप डाइवर्सिफाइड फंड के जरिए भी उन सेक्टर्स में एक्सपोजर ले रही हैं और अलग से भी आपने उनमें इन्वेस्ट किया हुआ है। तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा ये रिस्की भी है Portfolio और शायद आपको अपने वेल्थ क्रिएट करने में भी यहाँ पे दिक्कत आ सकती है। तो थोड़े से फंड्स आप इसमें से कम कीजिए, स्पेशली जैसे मैंने कहा थीमेटिक और सेक्टरल फंड को निकाल दीजिए, और साथ ही जैसे एसबीआई फोकस फंड है उसमें से भी आप निकल सकती हैं। स्मॉल कैप फंड में भी आपके पास में कई फंड्स हैं, तो उसमें भी आप एसबीआई स्मॉल कैप फंड भी अच्छा है, एचडीएफसी भी अच्छा है, एक फंड रखिए, ये आपके लिए बेहतर रहेगा।
बहुत लिमिटेड डिटेल्स, लेकिन उसके बावजूद भी आप ने उनको सलाह दी कि कम से कम किस फंड्स में रहना चाहिए, किस में से निकल जाना चाहिए और कैसे कंसोलिडेट करना चाहिए। बहुत ज़्यादा फंड्स होने का मतलब ये नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा मुनाफा होगा, आपको ये देखना होगा कि आपका फंड कहाँ निवेश कर रहा है, उसके मुताबिक आपको डाइवर्सिफाई थोड़ा सा करना चाहिए। इस त, इस तरह की बारीकियां हम लगातार चर्चा में लाते हैं हमारे शो पर, लेकिन फिलहाल वक्त मेरा समाप्त हो चुका है, तो पंकज जी धन्यवाद आपका समय निकाला और दर्शकों का आज मार्गदर्शन किया। मुझे भी आज की इस पेशकश में इजाज़त दे। जाते जाते आप सभी को छोड़ जा रही हूँ हमारे व्हाट्सएप नंबर के साथ, और साथ ही यूट्यूब पर अगर देख रहे हैं तो कमेंट बॉक्स पे अपने सवाल डालिएगा। एक लौता शो जहाँ पर विस्तार से आपकी फाइनेंशियल प्लानिंग हम करते हैं। नमस्कार।